दोस्तों, अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं और आपको एक ऐसा वीडियो बनाना है जिसमें आप स्लो मोशन और फास्ट मोशन दोनों दिखाना चाहते हैं, लेकिन आपके पास पीसी वगैरह नहीं है, बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर नहीं है, तो आप ये मोबाइल में भी कर सकते हैं। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि InShot वीडियो एडिटर के अंदर आपको एक टूल्स देखने को मिलता है, उसका नाम है स्पीड। स्पीड टूल्स के मदद से आप यहाँ पे स्लो मोशन और फास्ट मोशन दोनों दिखा सकते हैं, और वो भी काफ़ी स्मूथली। यहाँ पे आपको किसी प्रकार का कोई फ्रेम का ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा, वीडियो आपको अटक अटक के नहीं दिखाएगा, सारा चीज़ आपको स्मूथली देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको कुछ प्रीसेट भी देखने को मिलते हैं जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने वीडियो फुटेज में। और अगर आप मैनुअली भी यहाँ पे आप स्लो मोशन या फास्ट मोशन दिखाना चाहते हैं तो काफ़ी आसानी से आप दिखा सकते हैं। तो इस तरह चीज़ मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ InShot वीडियो एडिटर में स्टेप बाय स्टेप। तो आप वीडियो को पूरा देखें। अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको कंप्लीट नॉलेज हो जाएगी किस तरह से हम अपने वीडियो के अंदर अगर हम स्लो मोशन या फास्ट मोशन दिखाना चाहते हैं तो स्मूथली हम किस तरह से दिखाएं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोनू कुमार और आप देख रहे हैं Digi Bharat. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लेकर आते रहता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं किस तरह से अपने वीडियो क्लिप में आप स्लो मोशन या फास्ट मोशन लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम InShot वीडियो एडिटर को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे होंगे वीडियो हमें एडिट करना है तो वीडियो पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे हम एक वीडियो को चूज कर लेते हैं जिसको हमें एडिट करना है। तो हमें स्लो मोशन और फास्ट मोशन दिखाना है, तो कुछ वैसा ही हम यहाँ पे इस वीडियो को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं जिसमें मोशन हो। तो इसको हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, ग्रीन बटन पे हमने क्लिक कर दिया। तो देखिए वो जो वीडियो क्लिप जो हमने चूज किया है वो यहाँ पे आ चुका है। आप देख रहे होंगे इसमें आपको एक मोशन चलता हुआ दिख रहा होगा, गाड़ी चल रही है, तो इसमें स्लो मोशन और, और फास्ट मोशन दिखाने में हमें अच्छे से बनेगा। तो इसको हम फिलहाल के लिए पाउच कर देते हैं। पाउच करने के बाद सबसे पहले इसको कैनवास पे क्लिक करते हैं। कैनवास पे क्लिक करने के बाद इसको सिक्सटीन रेशियो नाइन कर देना है, यानी कि यूट्यूब के रेशियो के हिसाब से इसको फिट कर देना है। उसके बाद आपको कुछ इस तरह से ये दिखेगा। फिट होने के बाद आप देखेंगे नीचे राइट कॉर्नर में आपको InShot का एक ब्रांडिंग लोगो दिख रहा है, इसको हम फिलहाल हटा देते हैं, ये इरिटेट कर रहा है। तो नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पे फ्री रिमूव का एक ऑप्शन आता है, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपके जो भी वीडियो आपने यहाँ पे एडिट किया है उसमें अगर वाटर मार्क है तो यहाँ पे रिमूव हो जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। और ये जो सुविधा है ये आपको InShot की तरफ से ही देखने को मिलता है, दो ऑप्शन की, एक में आप परचेज कर लीजिए और एक में आप इसको देखें। तो देखिए वो जो छोटा सा वाटर मार्क आ रहा था वो यहाँ से रिमूव हो चुका है, जैसा कि अब आप देख रहे होंगे। अब हमारा जो विंडोज है यहाँ पे क्लीन हो चुका है। अब हम इसको प्ले करते हैं तो कुछ इस तरह से प्ले होता है। अब चलिए हम आपको दिखाते हैं कि स्लो मोशन और फास्ट मोशन कैसे करेंगे हम अपने वीडियो में। तो यहाँ पे हमें टूल्स के अंदर एक टूल्स देखने को मिल जाता है यहाँ पे स्पीड का, जैसा कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे बैकग्राउंड के जस्ट बगल में आपको स्पीड का एक टूल्स देखने को मिलता है, इस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही हम यहाँ पे स्पीड वाले टूल्स पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमें दो ऑप्शन देखने को मिलता है। सबसे पहले जो पहला ऑप्शन है इसको तो है स्टैंडर्ड, जिसमें आप इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कम आप 0.2 तक कर सकते हैं और हाईएस्ट यहाँ पे आप 100 तक कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे लिखा हुआ देख रहे होंगे, यानी कि सौ एक्स तक आप यहाँ पे बढ़ा सकते हैं और माइनस, और अगर स्लो करना है तो ज़ीरो पॉइंट टू एक्स तक आप यहाँ पे स्लो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कर्व का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। कर्व से क्या होगा कि किसी वीडियो के किसी पार्ट में अगर आप स्लो दिखाना चाहते हैं तो आप इस ग्राफ को नीचे इस तरह से कर दें, और जिस जहाँ पे आप फास्ट दिखाना चाहते हैं वहाँ पे आप इस तरह से कर दें। तो जिस जगह पे आप नीचे की तरफ किए होंगे वहाँ पे स्लो हो जाएगा, और जिस तरह आप ऊपर की तरफ किए होंगे वहाँ पर वो फास्ट हो जाएगा वीडियो। तो इस तरह से आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद इसको अगर आप डिलीट करना चाहें तो आप डिलीट भी कर सकते हैं, या अलग से और भी पॉइंट आप ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पॉइंट को ऐड करके इसको ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। तो ये आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। उसके बाद कर्व के अंदर ही आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको डिलीट का तो बता दिया। उसके बाद एक रीसेट का है, रीसेट पे क्लिक करते हैं तो नॉर्मल हो जाता है। और यहाँ पे एक लास्ट में देख रहे होंगे आपको एक प्रीसेट का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर हम प्रीसेट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ पहले से बना बनाया यहाँ पे आपको प्रीसेट देखने को मिलता है। अगर आप इस प्रीसेट को इस्तेमाल करते हैं तो आपका जो वीडियो है उसमें ऑटोमेटिक और स्लो मोशन और फास्ट मोशन लग जाता है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कुछ ग्राफ आपको देखने को मिलता है। मान लीजिए कि यहाँ पे हम पहले वाले ग्राफ पे क्लिक करते हैं तो इस तरह से ग्राफ बन जाता है। अगर हम इस पर वीडियो प्ले करके आपको दिखाएं तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। सबसे पहले थोड़ा फास्ट हुआ, फिर स्लो हुआ जैसा कि आपने देखा, फिर यहाँ पे हल्का फास्ट होगा और फिर यहाँ पे स्लो हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से अगर आप दिखाना चाहते हैं तो इस प्रीसेट को आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं, जो कि काफ़ी स्मूथली यहाँ पे रन कर रहा है जैसा कि आप देख रहे होंगे। और भी यहाँ पे कई सारा प्रीसेट है। इस प्रीसेट को अगर हम देखते हैं यहाँ पे तो इस प्रीसेट में अगर हम वीडियो को प्ले करते हैं तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। तो देखिए सबसे पहले तो हल्का स्लो चल रहा है, फिर अचानक ये फास्ट हो जाएगा। देखिए फास्ट हो गया और फिर से स्लो हो गया। तो कुछ इस तरह से अगर आप दिखाना चाहते हैं तो इस प्रीसेट को आप चूज कर सकते हैं। फिर इस तरह से भी प्रीसेट है जो कि आपको हल, पहले तो नॉर्मल रहेगा, फिर हल्का सा फास्ट हो जाएगा। और इस तरह से पहले नॉर्मल है, फिर हल्का सा स्लो, पहले थोड़ा सा फास्ट है फिर नॉर्मल हो जाएगा, उसी का जस्ट उल्टा। तो इस तरह से आपको कुछ प्रीसेट दिए गए हैं जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मान लीजिए कि आपको प्रीसेट इस्तेमाल नहीं करना, इसको हमने साइड कर दिया। आपको यहाँ पे मैनुअली करना चाहते हैं तो मैनुअली सबसे पहले तो स्टैंडर्ड वाला में मैं आपको बता देता हूँ कि स्टैंडर्ड वाले में आप मैनुअली कैसे कर सकते हैं। तो स्टैंडर्ड वाला में क्या है कि आपको ये जो क्लिप है आपका, ये वीडियो क्लिप है, अगर आपको फुल क्लिप को अगर आप स्लो करना है और फास्ट करना है तो सिंपली आप इसको क्लिक करके और स्पीड पर क्लिक करके आप इसको आप इधर की तरफ कर दीजिएगा तो वीडियो स्लो हो जाएगा जैसा कि आप देख रहे होंगे। और यही अगर आप इधर की तरफ कर दीजिएगा तो ये जो वीडियो है वो फास्ट हो जाएगा जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे। तो इस तरह से आप मैनुअली यहाँ पे आपको स्लो या फास्ट कर सकते हैं पूरे क्लिप को एक साथ। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं छोटा सा पार्ट में ये, ये चीज़ हो तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि इसको आपको स्प्लिट करना होगा और स्प्लिट करके उस पार्ट को हमको बाहर निकालना होगा। इस तरह से स्प्लिट करके दोनों साइड, और बीच वाला जो पार्ट है अगर उसमें हम स्लो मोशन या फास्ट मोशन दिखाना चाहें तो इस तरह से दिखा सकते हैं। यानी कि जो भी आपका वीडियो क्लिप है वो पूरे वीडियो क्लिप पर ही एक साथ काम करेगा। और जो कर्व वाला था उसमें था कि आप किसी पॉइंट पर आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, तो वो ज़्यादा बेस्ट है कर्व वाला। तो हम यहाँ पर फिर से क्लिक करते हैं आपका स्पीड वाला टूल्स पर, और स्पीड वाला टूल्स पर क्लिक करने के बाद देखिए फिर से वही बार आ गया है। लेकिन यहाँ पर स्पीड का जो स्टैंडर्ड मोड है इसको हम इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि ये बोरिंग टाइप का है, पूरे वीडियो क्लिप को स्लो या फास्ट कर देता है।
ये पार्टिकुलर पॉइंट पे स्लो फास्ट नहीं करता। लेकिन अब के जो रील्स वगैरह बन रहे हैं उसमें देखे होंगे आपके पहले थोड़ा स्लो रहता है, फिर एक बैक फास्ट हो जाता है, फिर हल्का सा स्लो हो जाता है। तो उस तरह के इफेक्ट अगर आप दिखाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे कर्व का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो चलिए हम कर्व में आते हैं। कर्व में प्रीसेट तो है ही, वो तो है ही जो है सो उसको अगर आप इस्तेमाल करना है तो उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैनुअली अगर आप यहाँ पे स्लो या फास्ट दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, पहले वाला जो पॉइंट है उसको हम हल्का सा नीचे की तरफ लाएँ जैसा कि आपने देखा। फिर दूसरे वाले पॉइंट को भी हम हल्का सा नीचे की तरफ लाएँ और तीसरे वाले पॉइंट को हम अचानक ऊपर की तरफ बढ़ा दिए काफ़ी ज़्यादा। और उसके बाद फिर से हमने क्या किया कि इसको नीचे की तरफ लाया, यानी कि यहाँ पे हम स्लो करना चाहते हैं। और फिर जो लास्ट वाला पॉइंट है उसको भी हमने यहाँ पे बढ़ा दिया। तो कुछ इस तरह से हमने ये बनाया है। ये जो है ये मैनुअली हमने सेट किया है। और मैनुअली सेट करने के बाद आपको एक टूल्स यहाँ पे उभर के सामने आएगा, जो आप देख रहे होंगे यहाँ पे इंडिकेट भी कर रहा है स्मूथर स्लोअर, यानी कि इस जो भी आपने यहाँ पे एडिटिंग किया, जो भी आपने यहाँ पे स्लो मोशन फास्ट मोशन दिखाया, लेकिन उसको आप स्मूथली करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप स्मूथर पर क्लिक कर दें। जैसे हम यहाँ पे स्मूथ पर क्लिक कर देते हैं तो आपका जो वीडियो क्लिप है वो स्मूथली उस पर लग जाएगा। जो भी आपने यहाँ पे बनाया कर्व वो स्मूथली काम करेगा। यहाँ पे करने के बाद यहाँ पे हम ओके पर क्लिक कर देते हैं तो देखिए प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो चुका है। यानी कि जिस तरह से हमने यहाँ पे ग्राफ क्रिएट किया था, सबसे पहले स्लो, फिर स्लो, और उसके बाद फास्ट, उसके बाद फिर से स्लो और उसके बाद लास्ट में भी फास्ट। तो देखिए प्रोसेसिंग कंप्लीट कर लेगा, यानी कि स्मूथली ये सारा चीज़ इसमें लग चुका है। अब चलिए हम इसको प्ले करके आपको दिखाते हैं कि जो हमने यहाँ पे लगाया वो किस तरह से काम कर रहा है। प्रीसेट हमारा जो हमने यहाँ पे कर्व के माध्यम से मैनुअली सेट किया था वो किस तरह से काम कर रहा है। तो हम यहाँ पे प्ले पे क्लिक करते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे प्ले पर क्लिक करेंगे तो देखिए सबसे पहले स्लो था और स्लो काफ़ी स्मूथली है, यहाँ पे कोई फ्रेम ड्रॉप आपको देखने को नहीं मिला। और फिर हल्का सा फास्ट हुआ और फिर आप देख रहे होंगे यहाँ पे इस तरह से आ गया। तो इस तरह से आप यहाँ पे स्लो मोशन या फास्ट मोशन दिखाना चाहते हैं अपने वीडियो फुटेज में तो आप इजीली दिखा सकते हैं आप स्पीड टूल के मदद से। स्टैंडर्ड से आप करते हैं तो उसमें क्या होगा कि पूरे क्लिप पे आप एक ही इफेक्ट को डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप कर्व में आ जाते हैं तो यहाँ पे आप एक पार्टिकुलर पॉइंट पे आप स्पीड बढ़ा सकते हैं या एक पार्टिकुलर पॉइंट पे आप स्पीड को घटा सकते हैं। और मान लीजिए कोई और पॉइंट वगैरह आप ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक आध पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं जिसको आप कम करना चाहें या बढ़ाना चाहें या इस तरह से सेट करना चाहें तो आप नॉर्मल पर भी इसको सेट कर सकते हैं। <clears throat> दूसरे पॉइंट पे डंडी लेके जाइएगा व्हाइट वाला, तो यहाँ पे भी आपको पॉइंट देने का ऑप्शन मिल जाएगा। जितना भी पॉइंट आप यहाँ पे देना चाहें आप इजिली यहाँ पे पॉइंट दे सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और पॉइंट देके आप पॉइंट के हिसाब से आप इसको स्लो मोशन या फास्ट मोशन दिखा सकते हैं। चलिए हम आपको एक यहाँ पे एक प्यारा सा ग्राफ बना के आपको दिखाते हैं कि किस तरह से काम करेगा। नॉर्मल से हल्का सा स्लो की तरफ आएगा इस तरह से, जैसा कि आप देख रहे होंगे हल्का सा स्लो की तरफ आएगा। यहाँ पे भी हम एक पॉइंट दे देते हैं, इस तरह से स्लो की तरफ से आएगा। उसके बाद ये हल्का सा धीरे धीरे फिर से उठना, ये ग्राफ इसका चालू हो जाएगा। और यहाँ पे भी हम एक पॉइंट दे देते हैं इस तरह से, इसको हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं तो इस तरह से हो गया ढेर सारा पॉइंट। फिर हम इसको हल्का सा ऐसे कर देते हैं जिससे कि ये धीरे धीरे स्लो हो, एक बैक स्लो ना हो इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे जो पॉइंट है उसको हम थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं, फिर इसको थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं और अच्छी तरह से और एक आध पॉइंट और हम यहाँ पे भी दे देते हैं, तो इस तरह से पॉइंट बन गया। पॉइंट देने के बाद इस तरह से इसको मैनुअली सेट कर दिए। तो देखिए ये जितने भी पॉइंट्स हमने यहाँ पे लगाए हैं ये हमने मैनुअली यहाँ पे सेट किया है। मैनुअली सेट करने के बाद कुछ इस तरह से हो चुका है। अब हम चाहते हैं कि जो हमने यहाँ पे बनाया है उसको हम स्मूथ कर दें, वीडियो में स्मूथ है, कोई जैक वगैरह ना आए, तो उसके यहाँ पे स्मूथ वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। स्मूथ वाले बटन पे आप क्लिक करके जैसे ही आप ओके पर क्लिक करते हैं तो ये सेट हो चुका है। अब हमें सिंपली यहाँ पे प्ले करके आपको दिखाना है कि किस तरह से वो रन करेगा। तो हम यहाँ पे प्ले पर क्लिक करते हैं तो देखिए कुछ इस तरह से इफेक्ट आएगा। तो देखा आपने किस तरह से हमारा जो वीडियो है उस पर अच्छी तरह से स्लो मोशन और फास्ट मोशन दोनों इफेक्ट आ चुके हैं और वो भी कर्व के मदद से मैंने काफ़ी अच्छी तरह से इसको कर लिया। तो जैसा भी आपको वीडियो का रिक्वायरमेंट है, जिस तरह से आप स्लो मोशन और फास्ट मोशन जिस पॉइंट पे आप दिखाना चाहते हैं उस पॉइंट पे आप दिखा सकते हैं इस टूल्स के मदद से, जो कि है स्पीड टूल्स के अंदर आपको कर्व का मिलता है। कर्व में आप यहाँ पे मैनुअली सारा चीज़ सेट कर सकते हैं और अगर आप यहाँ पे प्रीसेट का भी इस्तेमाल करना चाहें तो आप यहाँ पे प्रीसेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कुछ प्रीसेट भी देखने को मिल जाता है। तो इस तरह से आप यहाँ पे अपने वीडियो क्लिप में स्लो मोशन और फास्ट मोशन का भी आसानी से दिखा सकते हैं। और ये सारा चीज़ करने के बाद इसको ओके पे क्लिक कर दे। ओके पे क्लिक करने के बाद अगर आप इसको एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो सेव पे क्लिक करें और यहाँ पे आप रेजुलेशन, फ्रेम रेट वगैरह सेट करके और इसको अगर आप फिर से सेव पर क्लिक कीजिएगा तो ये वीडियो क्लिप आपका एक्सपोर्ट हो जाएगा और आपके गैलरी में आ जाएगा आसानी से। तो दोस्तों देखा आपने किस तरह से अपने वीडियो में स्लो मोशन और फास्ट मोशन का जो इफेक्ट है उसको हमने लगाया और लगाने के बाद आपने देखा हमारा वीडियो कितना स्मूथली चल रहा था। यहाँ पे हमें कुछ प्रीसेट भी देखने को मिला, उसको भी हमने इस्तेमाल करके आपको दिखाया, साथ में स्टैंडर्ड मोड में भी दिखाया और यहाँ पे कर्व मोड में भी आपको दिखाया कि किस तरह से अपने वीडियो को आप यहाँ पे स्लो मोशन और फास्ट मोशन में दिखा सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह का इंटरेस्टिंग आप वीडियो देखना चाहते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो मैं हमेशा आपके लेकर आते रहता हूं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।